परदीख स्वच्छ रही और परदूशन रही थू इसलिए परदीख सिरकार्नी सभी कारल्यों को ये आदेश चारी किये हैं कि उनमें प्लास्टिक और थर्मोकुल का प्रयोग नहीं किया जाएं। सबी प्रतनीधियों पर शहर को सुंदर और सुच बनाए रखने की जिम्मेवारी है और इस बैठक में सभी पारशत अधिक्ष और उपाधिक्ष मौजूद थे यही प्रतनीधि लोगों को सुच्चता की प्रती जागरु करते हैं और नो प्लास्टिक और धर्मा कोल जैसे नारे लगा कर उन्हें जागरु करते हैं जब इस बारे में कारेकारी अधिकारी सुधी शर्म से बैठे के दौरान प्लास्टिक की बोतलों का प्रियोग करने का पूछा गया, तो वो इस बात पर निरूतर नजर आए और बाद में प्रतनीधियों पर इस बात का ठीकरा फोड़ते नजर आए और कहा कि शायद उन्हें इस नियम के बारे में उन्हें कोई जानकारी नहीं थी लेकिन वविश्य में इस बात का ख्याल रखा जाएगा और प्लास्टिक की बोतलों का प्रयोग ना किया जाएगा ये सुनिश्चित किया जाएगा गवारतलव है कि अगर चुने हुए प्रतनीदी ही सरकारी अधिश्यों का पालन नहीं करेंगी तो परदेश में चल रही सरकारी योसनाओं को किस तरह पूरा किया जाएगा यही नहीं जिन प्रतनीदियों पर शेहर को सुन्दर रखने और लोगों को स्वस्ता के प्रती जागरू करने की जिम्मेबारी है वह खुद ही अगर प्रदूशन फैलाएंगी तो प्रदीश प्रदूशन मुक्त कैसे होगा ये सूचने वाली बात है इसमें प्लास्टिक ़ॉटल की वजूर है लेकिन यहां पर प्लास्टिक ़ॉटल भी व्हूर है यह मामना मेरे ग्यान में नहीं है जैसे अंदर बैठोक चल रही है जिसमें बॉटल्स को यूज़ किया है बैठोक में यह जो प्लास्टिक हाउस हाउस में पानी के बहुत ले प्लास्टिक यूज़ ही जो कि बिल्कुल पांते है यह अभी विवस्ता जो है शायद इनको मालि जो पानी यहां विवस्ता की गई है इन्हें विविश्य में निर्देश दिये जाएंगे जो सरकार के दिशूचना है उसी को अनुपाल ना करे और इस प्लास्टिक की कोई भी सामगरी का इस्तिमाल ना करे